Good morning to all of you, है ना। हम लोग देखेंगे आज सब्जेक्टिव है। देखिए हम लोग जो कर रहे हैं सेट का सॉल्यूशन कर रहे हैं 2019 का एक का, तो ये सब्जेक्टिव है, है ना। पार्ट वन और पार्ट टू करके गया है ऑब्जेक्टिव। तो ऑब्जेक्टिव में जो 50 क्वेश्चन है पार्ट वन और पार्ट टू में गया है ना। तो आप देखेंगे उसका सब्जेक्टिव 2019 का ए का सब्जेक्टिव पार्ट है, है ना। तो देखते हैं सब्जेक्टिव में हम लोग कैसे कैसे प्रश्न है, सबको हम लोग डील करेंगे। देखिए बोला है दो दशमलव सात पर रिकरिंग, दो दशमलव चार सात पर रिकरिंग को पी बटा क्यू के रूप में बदलना है, यानी अंश और अंश बटा हर के रूप में लिखना है, यानी परिमेय संख्या के रूप में बदलना है। तो इसको बदलने का नियम बताए थे, है ना। जब रिकरिंग वाला रहेगा तो पहले पहले पूरा पूरा संख्या को लिख देना है, पहले पहले पूरा पूरा संख्या को लिख देना है। तो पूरा संख्या जो दिख रहा है, दशमलव संख्या नहीं है, रिकरिंग संख्या नहीं है, छोड़ दीजिए, है ना। पूरा पूरा संख्या को लिख देना है दो दशमलव चार सात, पूरा पूरा संख्या को लिख दीजिए। बिना रिकरिंग, जिस पर रिकरिंग नहीं है उसको घटा देना है। तो देखिए दो पर रिकरिंग नहीं है तो दो को हम घटा दिए। पूरा पूरा संख्या को लिख दीजिए, फिर जिस पर रिकरिंग नहीं उसको घटा दीजिए। उसके बाद बटा में आते हैं, दशमलव के बाद जितने अंक पे रिकरिंग है, दशमलव के बाद कितने अंक पे रिकरिंग, एक और दो अंक पे, दशमलव के बाद जितने अंक पे रिकरिंग है उतना नौ दीजिए, है ना। तो बटा में क्या देंगे, दो को नौ देंगे। अब सॉल्यूशन कीजिए, फिर से देखिए, पहले पहले पूरा पूरा संख्या को लिख दीजिए, पूरा पूरा संख्या को लिख दिए, बिना रिकरिंग वाला को घटा दीजिए, बिना रिकरिंग वाला दो है तो घटा देंगे। दशमलव के बाद जितना अंक पे रिकरिंग रहेगा, कितने अंक पे है, दो अंक पे रिकरिंग है, तो दो गो नौ देना है, ठीक है। उसके बाद देखिए दो सौ सैंतालीस में से दो गया दो सौ पैंतालीस, अब बटा में निन्यानवे, तो बटा में निन्यानवे, ये आपका पी बटा क्यू फॉर्म आ गया, ठीक है। कट रहा है तो काट दीजिएगा, नहीं कट रहा है तो छोड़ दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद समीकरण निकाय, दूसरा नंबर क्वेश्चन बोला है समीकरण निकाय टू एक्स प्लस वाई बराबर पांच और three x plus two y बराबर आठ को ब्रज गुणनखंड विधि से हल करना है। इसको हल करना है ब्रज गुणनखंड विधि से। तो ब्रज गुणनखंड विधि से हम पहले इसका लिख देते हैं। देखिए टू एक्स हल, यहाँ पे हल लिख दीजिएगा, है ना। उसके बाद two x plus y, two x plus y बराबर पाँच और नीचे है three x plus two y बराबर आठ। समीकरण एक यहाँ पे, समीकरण दो यहाँ पे, है ना। समीकरण एक दो से कोई ज़्यादा लेना देना नहीं है, लेकिन यहाँ पे हम लोग ले लेंगे, है ना। देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ब्रज गुणनखंड विधि करना है। देखिए इसका जो ए एक्स के आगे जो दो है इसको हम ए वन मानेंगे, वाई के आगे कुछ नहीं तो एक, तो ये हो गया बी वन और ये सी वन। एक्स के आगे है तो ए टू, दो को बी टू और ये आपका सी टू हो जाएगा। तो यहाँ पे इसका फार्मूला है, ब्रज गुणनखंड विधि का फार्मूला होता है, है ना। ध्यान रखिएगा, एक्स बटा B C minus B C, Y बटा C A minus C A और वन बटा A B minus A B, continue है, B C C A A B, है ना। ध्यान दीजिएगा, इसको लिख दीजिएगा वन टू टू वन, बारह इक्कीस बारह इक्कीस बारह इक्कीस, याद रखने का तरीका है, है ना। हम सर्किल लेते हैं, है ना, और यहाँ से एक ए ले लेते हैं, बी ले लेते हैं, सी ले लेते हैं। तो बी सी से शुरू होता है, बी सी, उसके बाद सी ए और फिर A B, B C minus B C, C A minus C A और A B minus A B. और बारह इक्कीस बारह इक्कीस का फॉर्म याद रखिएगा, बारह इक्कीस बारह इक्कीस बारह इक्कीस। अब ये फार्मूला है, तो फार्मूला हम आप, आपको सेट करके दिखाएंगे, है ना। तो देखिए यहाँ पे एक्स वन है, है ना, एक्स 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 का मान निकालना है तो एक्स होगा, तो एक्स को एक्स लिख देंगे। यहाँ से देखिए बी वन, तो बी वन का मान देखिए यहाँ से बी वन का मान कितना है एक, तो बी वन के सामने एक रख देंगे इंटू, उसके बाद है सी टू, यहाँ से देखिए सी टू, सी टू का मान आठ है, रख देंगे minus B two, B two का मान, बी टू को देखिए बी टू का मान कितना है दो, तो बी टू का दो रख देंगे। सी वन, सी वन का मान पाँच है तो पाँच रख दो, बराबर बाई बटा सी वन है, यहाँ से सी वन, तो देखिए सी वन का मान पाँच है तो पाँच रख देंगे। ए टू, ए टू का मान तीन है तो तीन रख देंगे। और सी टू, सी टू का मान आठ है तो आठ रख देंगे। और ए वन, ए वन का मान देखिए यहाँ से दो है तो दो रख देंगे, बराबर वन बटा, उसके बाद बोला ए वन बी टू, तो ए वन, तो ए वन का मान दो है यहाँ पे दो रख देंगे into B two, B two का मान दो है तो भी दो रखेंगे, माइनस से फार्मूला में तो माइनस रख देंगे। उसके बाद ए टू, तो ए टू देखिए कितना है तीन, तो ए टू की जगह तीन रख देंगे। और बी वन है तो बी वन के जगह पर एक है तो एक रख देंगे। बाकी आप अब आप सॉल्यूशन कीजिए, है ना। तो देखिए एक्स बटा आठ गुने एक आठ माइनस पाँच दुना दस बाई पाँच तिया पंद्रह घटाओ पाँच आठ दूनी सोलह, उसके बाद है वन बटा दो दूनी चार माइनस तीन गुने एक तीन। अब यहाँ पे आते हैं, है ना, यहाँ से ऊपर जाएंगे सॉल्यूशन करते हुए, है ना। तो देखिए यहाँ से तो हो जाएगा एक्स बटा, देखिए आठ में से दस गया तो माइनस दो बराबर बाई बटा पंद्रह में से सोलह गया माइनस एक, और यहाँ से एक बटा चार में से तीन गया एक ही रहेगा, एक बटा एक। अब इसको एक बार बराबर कर दीजिए, इसको एक बार इसके बराबर कीजिए, एक बार इसको इसके बराबर कीजिए, तो एक्स बटा माइनस दो, है ना। लेकिन ध्यान दीजिएगा इसमें, है ना, बराबर के इस तरफ है, ये वाला सी वन और सी टू बराबर के इस तरफ है, इधर लाने के लिए माइनस लगाना पड़ेगा, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा, है ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा माइनस, तो यहाँ से एक्स बटा माइनस टू बराबर माइनस वन बटा वन, माइनस से माइनस कट जाएगा तो एक्स बराबर कितना आएगा दो, और यहाँ से बाई बटा माइनस वन बराबर माइनस वन बटा माइनस वन, माइनस से माइनस कटेगा, बाई बराबर क्या आएगा वन, है ना। तो एक्स बराबर दो हो जाएगा, वाई बराबर वन हो जाएगा। ये ब्रज गुणनखंड विधि है, इसको बोलते हैं ब्रज गुणनखंड विधि। तीन प्रकार का होता है, प्रतिस्थापन, विलोपन और ये तीसरा है ब्रज गुणनखंड विधि, ठीक है। उसके बाद ध्यान दे दे तीसरा नंबर क्वेश्चन, देखिए समांतर श्रेणी ज्ञात कीजिए, बोला एपी ज्ञात करना है। हाँ, समांतर श्रेणी ज्ञात कीजिए जिसका पांचवा पद है ना, तो सॉल्यूशन में हम लोग लिख देंगे, है ना, बोला जिसका पांचवा पद, पढ़िए, समांतर श्रेणी ज्ञात कीजिए जिसका पांचवा पद, पांचवा पद नहीं टी फाइव, पांचवा पद दिया है पंद्रह, है ना, तथा तीसरे और आठवें पद का योग दिया चौंतीस, है ना, तथा तीसरा पद, तीसरा यानी टी थ्री और आठवां पद यानी टी एट का दोनों का जोड़ दिया है चौंतीस, इतना दिया हुआ है, है ना, तो दिया हुआ है जो लिख दिए, है ना, ये दिया हुआ है, ये दिया है, दिया है। तो टी फाइव बराबर पंद्रह, टी फाइव का फॉर्मूला क्या होता है, टी फाइव के सामने लिख देंगे ए प्लस चार डी, ए प्लस चार डी बराबर पंद्रह, समीकरण एक। अब इसको लिखते हैं टी थ्री का फॉर्मूला क्या जानते हैं, ए प्लस टू डी, और टी एट का फॉर्मूला होता है ए प्लस सेवन डी बराबर थर्टी फोर, ए आए टू ए और दो D seven D nine D बराबर थर्टी फोर, समीकरण दो। देखो यहाँ टू ए है, यहाँ ए है, यहाँ दो ए लाने के लिए दो से क्या करना पड़ेगा, गुना, तो यहाँ से हम दो से क्या कर रहे हैं, गुना, तो लिख दीजिए समीकरण एक में दो से गुना कर दिए, एक में दो से गुना करके इसको घटाने पर, समीकरण दो को घटाने पर, जब घटाएंगे ए और ए कट जाएगा, डी निकलेगा। देखो ए प्लस चार डी, सॉरी दो से गुना नहीं किए, दो से गुना कर देते हैं, चार दूनी आठ डी बराबर पंद्रह दूनी तीस, यहाँ से two A plus nine D बराबर चौंतीस, घटा दो, घटाने पे चिन्ह बदल जाता है, प्लस है तो क्या हो जाएगा माइनस, प्लस का माइनस, अब प्लस है तो minus, plus two A minus two A cut जाएगा ना, तो काट दीजिए, आठ डी प्लस में नौ डी माइनस में, आठ में से नौ गया माइनस डी बराबर तीस में से चौंतीस गया तो माइनस चार, चार से चार कट गया तो डी बराबर कितना आया, डी का मान आया चार, है ना, डी का मान चार आया। अब समीकरण एक से हम लोग ए का मान निकाल लेंगे, है ना। देखिए अब समीकरण एक से चलते हैं, समीकरण एक से, समीकरण एक क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, ए प्लस चार डी, ए प्लस चार डी बराबर पंद्रह, और ए का मान निकला हुआ नहीं है और डी का मान निकला है, डी का मान चार है, डी के जगह पर हम लोग चार रख देंगे तो हो जाएगा ए प्लस चार चौ सोलह बराबर पंद्रह, तो ए प्लस सोलह उधर जाके माइनस सोलह यानी बराबर में आएगा एक, पंद्रह में से सोलह गया माइनस एक, ए का मान निकल गया माइनस एक, डी का मान निकल गया चार। अब बोला था ए पी निकालना है, तो ए पी क्या होता है, ए पी बराबर ए होगा, ए प्लस डी होगा, फिर ए प्लस टू डी, इसी को ए पी बोलते हैं, है ना, ए प्लस थ्री डी, ये ए पी है। ए का जगह माइनस वन, माइनस वन और डी के जगह कितना चार, ए के जगह माइनस वन और टू और डी के जगह प्लस चार, है ना, और फिर कॉमा देंगे, ए के जगह माइनस वन और थ्री डी के जगह चार, ये आपका ए पी आ गया। सॉल्यूशन कर लीजिए, माइनस वन चार में से एक गया तीन, चार दुनिया आठ में से एक गया सात, चार तीन बारह में से एक गया ग्यारह, ये आपका ए पी आपका आंसर, ठीक है। तो ए पी निकल गया माइनस एक, तीन, सात और ग्यारह डॉट डॉट डॉट, ये आपका ए पी हो गया। तो ए का मान निकालिए, डी का मान निकालिए, ए पी निकल जाएगा अपने आप, ठीक है। उसके बाद देखिए सॉल्यूशन इसका नेक्स्ट क्वेश्चन चार नंबर क्वेश्चन है, तो इसको आप ध्यान से समझिएगा, है ना। ये चौथा नंबर क्वेश्चन है, बोला द्विघात सूत्र का प्रयोग करके, द्विघात सूत्र का प्रयोग करके समीकरण एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स माइनस दस बराबर जीरो का हल निकालना है। तो एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स माइनस दस का हल निकालना है। तो देखिए x square minus three x minus दस बराबर जीरो, ये द्विघात समीकरण दिया हुआ है, है ना, इसको हल निकालना है, है ना। तो यहाँ पे ए बी और सी का मान निकालेंगे पहले, पहले हम पता करेंगे कि ये वास्तविक है कि नहीं। तो इसका फॉर्मूला होता है डी बराबर B square minus four A C. देखिए इसके आगे जो रहेगा उसको ए बोलते हैं, कुछ नहीं तो एक है, इसको बी बोलेंगे और ये हमारा सी हो गया, अचर पद जो है, है ना। तो होता है फार्मूला डी बराबर B square minus four A C. तो बी, बी के जगह कितना है माइनस थ्री, स्क्वायर है तो स्क्वायर माइनस चार, आई ए के जगह एक और सी के जगह पर माइनस दस, तो हो जाएगा क्या तीन का स्क्वायर नौ माइनस का square plus minus minus plus दस चौ चालीस और चालीस नौ उनचास, यानी डी बराबर आपका आ गया उनचास। और जब जीरो से बड़ा है ना, जब डी का मान जीरो से बड़ा हो, d is greater than zero, तो इसको बोलते हैं वास्तविक हल। क्या बोलते हैं, ये वास्तविक हल हो गया, ठीक है। डी का मान जीरो से बड़ा वास्तविक हो, छोटा हो तो अवास्तविक हो, और बराबर हो तो मूल समान होते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना। तो उसके बाद देखिए अब फॉर्मूला बोला है द्विघात समीकरण का सूत्र का प्रयोग करना है। तो सूत्र x का मान निकालने के लिए हमारा सूत्र जानते हैं, तो x बराबर minus b plus minus under root d बटा टू ए, ठीक है। तो यहाँ से ये सूत्र है, इसको हम घेरा लगा देते हैं, ये सूत्र है आपका, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए x का मान निकालना है तो x बराबर क्या हो जाएगा माइनस अब b, b का मान देखिए यहाँ से माइनस तीन है तो माइनस तीन रख देंगे b की जगह पर, अब plus minus under root d के जगह पर कितना लाएं उनचास, d बराबर देखिए d बराबर उनचास, d के जगह पर उनचास रख दिए बटा टू आ ए के जगह पे एक, है ना। तो हो जाएगा यहाँ पे x का मान जो है माइनस माइनस प्लस तीन प्लस माइनस निकलेगा बाहर सात और दो, तो एक बार प्लस वाला ले लीजिए एक बार माइनस वाला, देखिए ले रहे हैं तीन प्लस सात अब बटा दो एक बार लिए तीन माइनस सात बटा दो, सात तीन दस बटा दो, एगो सात तीन में से सात गया तो माइनस चार बटा दो, दस में से भागा दो दो से पाँच और माइनस दो, तो एक्स बराबर आपका आंसर दो हो गया, एक्स का दो मान हो जाएगा, एगो पाँच, एक्स बराबर पाँच भी हो जाएगा, एक्स बराबर माइनस दो भी हो जाएगा, है ना, इसका सोल्यूशन हुआ। हाँ देखिए, है ना, अब अगला क्वेश्चन है पाँच नंबर, सिद्ध करना है, सिद्ध करें कि पाँच माइनस रूट थ्री एक अपरिमेय संख्या है। ये देखिए दिख रहा है क्वेश्चन, सिद्ध करें कि पाँच माइनस रूट थ्री जो है एक अपरिमेय संख्या, जो पी बटा क्यू के फॉर्म का नहीं होता उसको अपरिमेय संख्या बोलते हैं, है ना। तो ये भी एक अपरिमेय संख्या है, इसको हमको साबित करना है, तो इसका सॉल्यूशन लिख दीजिएगा, है ना। उसके बाद लिखिएगा, जब आपको साबित करना रहेगा अपरिमेय संख्या तो मानना पड़ेगा उसका जस्ट उल्टा, है ना। तो मान लीजिए माना कि माना कि पाँच रूट थ्री एक परिमेय संख्या, अपरिमेय है परिमेय मानेंगे, मान लेते हैं, है ना, कि रूट पाँच माइनस रूट थ्री जो है एक परिमेय संख्या है, है ना। तो परिमेय है इसका मतलब क्या होगा, पाँच minus root three is written as P बटा क्यू फॉर्म, है ना। तो Q is equal to not zero, जहाँ पे Q is equal to not zero, P और क्यू रियल नंबर होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे पाँच माइनस रूट थ्री बराबर पी बटा क्यू, अब रूट थ्री को इधर रहने दे या उधर कर देते तो पाँच प्लस पी बटा क्यू इधर आके माइनस में पी बटा क्यू और माइनस रूट थ्री उधर जाके रूट थ्री। अब देखिए पाँच माइनस पी बटा क्यू, ये परिमेय है ऑलरेडी, ये भी परिमेय है, परिमेय घटाओ परिमेय, परिमेय ही रहेगा, है ना। तो हम लिख सकते हैं चूंकि पाँच माइनस पी बटा क्यू बराबर परिमेय संख्या, ये क्या है, परिमेय संख्या, ये आपका परिमेय संख्या है। और रूट थ्री भी क्या है, एक अपरिमेय संख्या, जो रूट से पूरा पूरा बाहर नहीं निकलता हो उसको क्या बोलते हैं, अपरिमेय संख्या। तो ये अपरिमेय संख्या, तो परिमेय संख्या बराबर अपरिमेय संख्या, ठीक है। यहाँ पर लिखा हुआ परिमेय संख्या बीच में बराबर क्या है, अपरिमेय संख्या, जो संभव नहीं है ना। तो लिख सकते हैं परिमेय संख्या, समीकरण वन से कर देता हूँ, समीकरण वन से इसको समीकरण वन मान लेते हैं, है ना। तो यहाँ वाला फिर से लाते हैं यहाँ पे, है ना, इसको लिख देते हैं पाँच माइनस पी बटा क्यू बराबर रूट तीन, इसके सामने हम लिखते हैं परिमेय संख्या, ये परिमेय संख्या और बराबर रूट थ्री एक अपरिमेय संख्या। तो परिमेय संख्या कभी भी अपरिमेय संख्या के बराबर हो सकता है क्या, नहीं ना। तो परिमेय संख्या अपरिमेय संख्या कभी भी इक्वल नहीं हो सकता है, यानी हमारा जो ये लिखा हुआ है ये सही नहीं लिखा हुआ है, है ना। तो यह लिख देंगे, यह संभव, यह संभव नहीं है, अतः हमारी मान्यता हमारी मान्यता गलत साबित हुई, हमारी मान्यता गलत साबित हुई। अतः पाँच माइनस रूट तीन एक, हम अपरिमेय मान, परिमेय माने थे, अपरिमेय संख्या ही होगा, है ना, अपरिमेय संख्या होगा। ये आपका प्रूफ है ना। तो आप ऐसे इस प्रकार से प्रूफ कर सकते हैं, है ना। तो ये था अपरिमेय संख्या वाला। ये एक ऐसा क्वेश्चन आपसे पूछे गए, पूछेगा रूट थ्री पूछे, रूट सेवन पूछे, सेवन रूट टू या वन बाई रूट टू पूछ दे, कुछ ही पूछे आपसे बन जाना चाहिए। ऐसा आपका क्वेश्चन, ये भी वी आई ऐसा क्वेश्चन होता है, है ना। ऐसा जितना भी रूट वाला रहेगा आप भी वी आई मार लेना, कोई ना कोई एगो पूछ ही देगा, है ना। इसके बिना एग्जाम संभव नहीं है, है ना, इसलिए पूछता है। ध्यान दो, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर छः पर आते हैं। तो क्वेश्चन नंबर छः हमको हमारा ये कह रहा है एक्स अक्ष पर उस बिंदु को ज्ञात करिए। एक्स अक्ष पर मतलब है ना, एक्स अक्ष पे यानी इस अक्ष पे, ये वाला, ये वाला एक्स अक्ष है, ये एक्स डैश एक्स डैश, ये बाई और ये बाई डैश। बोला है कि एक्स अक्ष पर यानी ये वाला लाइन जो हॉरिजॉन्टल लाइन दिख रहा है, ऊपर वाला हटा देते हैं, है ना, एक्स अक्ष है ही बचा हुआ, है ना। तो बोलता बोला है कि एक्स अक्ष पर उस बिंदु को ज्ञात कीजिए जो बिंदु सात कॉमा छः से माइनस तीन कॉमा चार से समदूरस्थ, समदूरस्थ, सम माने समान, दूरस्थ माने दूरी पर है ना, समदूरस्थ है। एक्स बिंदु पर कोई बिंदु है, माने एक्स अक्ष पर कोई बिंदु है, है ना, और जो कि दो और भी बिंदुएं हैं, है ना, एक बिंदु सात कॉमा छः है और एक बिंदु माइनस तीन कॉमा चार है, जो एक्स बिंदु पर यहाँ वाला जो एक्स अक्ष पर था उससे ये समान दूरी पर, कहने का मतलब इसका डिस्टेंस और इसका डिस्टेंस आपस में बराबर है, है ना। इसको मान लेते हैं POINT ए है, POINT बी है और ये हमारा ओ है। तो एक्स अक्ष पे है तो एक्स का कुछ ना कुछ मान, एक्स अक्ष पे इसका मतलब एक्स का कुछ ना कुछ मान होगा, लेकिन वाई का मान एक्स अक्ष पे हमेशा क्या होगा, जीरो होता है। तो एगो का मान चल गया एक्स कॉमा जीरो, है ना, ये सेवन कॉमा सिक्स है, तीन कॉमा चार है, बोला ये दोनों का दूरी बराबर है, यानी हम, हम सॉल्यूशन करते हैं अब इसका। देखिए इसका हल निकालने के लिए क्या कीजिएगा, ये दोनों का दूरी बराबर दिया है, हम इसका दूरी निकाल लेंगे, इसका दूरी निकाल लेंगे, ये दूरी सूत्र का फार्मूला है, दूरी सूत्र लगाएंगे तो दूरी सूत्र का फार्मूला होता है, है ना, तो हम यहाँ से निकालेंगे ओ ए और ओ बी, तो हो जाएगा ओ ए बराबर ओ बी, दूरी के अनुसार दोनों क्या होगा बराबर है, समदूरस्थ पहले ही बोला है, है ना। तो जब ओ ए बराबर ओ बी तो इसका वर्ग भी आपस में बराबर होगा, तो हम लिख सकते हैं ओ ए का स्क्वायर बराबर ओ बी का स्क्वायर, है ना। अब ओ ए का फार्मूला होता है, ओ ए का फार्मूला यहाँ से लिख देते हैं, ओ ए का स्क्वायर बराबर अंडर रूट, यहाँ से स्क्वायर हटाएंगे तो रूट जाएगा, है ना, चलिए, है ना, ओ ए का स्क्वायर हटाएं तो क्या जाएगा, रूट जाएगा। तो यहाँ से, है ना, तो ओ ए का स्क्वायर बराबर क्या होगा, फार्मूला होता है एक्स टू घटाओ एक्स वन का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, है ना। यहाँ से x two minus x one का whole square plus y two minus one, या तो कर सकते हैं आप ऐसे भी x one minus x two का होल स्क्वायर और plus y one minus y two का होल स्क्वायर। ऐसे दोनों में से कोई फार्मूला आप लगाए, एक्स वन से एक्स टू को घटाओ या एक्स टू से एक्स वन को घटाओ, बात एक ही है, क्योंकि यहाँ स्क्वायर है, माइनस भी आएगा तो स्क्वायर हो जाएगा, तो प्लस भी हो जाएगा, है ना। तो यहाँ से हम ओ ए, है ना, इसका स्क्वायर भी बराबर है तो बिना स्क्वायर वाला भी बराबर होगा। अब ओ ए का फार्मूला यहाँ से देखते हैं, ओ ए का फार्मूला लिखे क्या, इधर से लिख देते हैं, ओ ए बराबर under root X two X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर। अब स्क्वायर यहाँ पे एक ही बार कर देंगे तो रूट क्या हो जाएगा, खत्म नहीं हो जाएगा, तो रूट एक के बार हम खत्म कर देते हैं, है ना। स्क्वायर यहाँ पे हम लगा दिए, स्क्वायर से रूट खत्म। और इधर भी क्या हो जाएगा, X two minus X one का होल स्क्वायर और plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर। चलिए फार्मूला लिखा गया, इसको नीचे हम हटाते हैं। देखिए उसके बाद देखिए एक्स टू, इसको मानिएगा एक्स वन तो ये वाई वन, यहाँ मानिएगा एक्स टू तो ये वाई टू, तो एक्स टू यहाँ पे एक्स टू है तो एक्स टू बराबर एक्स, एक्स टू की जगह हम एक्स रख देंगे और एक्स वन की जगह सेवन का whole square plus Y two, Y two की जगह जीरो और माइनस वाई वन की जगह सिक्स का होल स्क्वायर। यहाँ पे आप देखिए इसको एक्स वन एक्स टू है, इसको मानते हैं एक्स वन वाई वन, तो इधर से डिस्टेंस निकालते हैं तो एक्स टू है, एक्स टू की जगह एक्स, एक्स वन की जगह minus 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 plus, Y two की जगह देखिए वाई टू कितना है जीरो माइनस वाई वन की जगह फोर, स्क्वायर है तो स्क्वायर दे दीजिए। तो फिर देखिए यहाँ से एक्स माइनस सेवन का होल स्क्वायर है ना, तो हो जाएगा A square plus B square minus सात दूनी चौदह, टू ए बी हो गया प्लस छः का छत्तीस, यहाँ हो जाएगा A square plus B square plus two A B, minus का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर सोलह। अब जहां जहां कटता है काट दीजिए, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर खत्म हो जाएगा, प्लस में इधर आके घट जाएगा, है ना। देखिए यहाँ पे उसके बाद यहाँ पे बचेगा क्या, उनचास प्लस छत्तीस, संख्या को एक तरफ एक्स वाई वाला को एक तरफ कर देते हैं, तो माइनस चौदह एक्स, इधर देखो छः एक्स है, इधर आके माइनस एक्स, उधर बचेगा सोलह प्लस नौ, यहाँ देखो प्लस उनचास उधर जाके माइनस उनचास, और प्लस छत्तीस उधर जाके माइनस छत्तीस, सब एक तरफ हो गया, संख्या वाला उधर कर दिए और एक्स वाला इधर कर दिए, चौदह छः बीस एक्स, इंप्लाई दैट बीच में बराबर है तो इंप्लाई दैट का हम लोग साइन देते जाएंगे, है ना। तो चौदह छः बीस एक्स माइनस में, और यहाँ देखिए सोलह नौ पच्चीस, सोलह नौ पच्चीस, अब पच्चीस छत्तीस में से पच्चीस गया ग्यारह, तो माइनस उनचास और प्लस ग्यारह। यहाँ देखिए <coughs> माइनस उनचास ये वाला, सोलह नौ पच्चीस, पच्चीस में से छत्तीस गया पच्चीस में छत्तीस का माइनस ग्यारह बचेगा, है ना, जो बड़ा हुआ ना बचता है। तो यहाँ देखिए माइनस बीस एक्स बराबर उनचास ग्यारह, उनचास एक पचास दस साठ, माइनस में माइनस से माइनस कट गया, बीस दिया साठ, यानी एक्स बराबर कितना आ गया आपका, एक्स बराबर तीन आ गया, एक्स बराबर तीन आ गया। यानी यहाँ पे एक्स का मान पूछा था, है ना, तो बोला है समदूरस्थ है, तो एक्स अक्ष पर उस बिंदु का ज्ञात कीजिए, तो वह बिंदु एक्स अक्ष पे क्या है, एक्स कॉमा एक्स जीरो, तो लिख दीजिएगा अतः वह बिंदु जो हम खोज रहे हैं, है ना, वह बिंदु जो क्वेश्चन पूछा है, तो एक्स का नियामक क्या था, एक्स कॉमा जीरो, है ना, तो उसका नियामक हो जाएगा एक्स, एक्स का मान लाए थ्री और जीरो तो वही है, यानी वह नियामक हो जाएगा थ्री कॉमा जीरो, ठीक है, इतना है समझ में। उसके बाद देखते हैं, है ना, ये आपको सॉल्यूशन कीजिएगा, ठीक है, तो बार बार समझिएगा इसको, तो आप ये याद कर लीजिए बस, है ना, इसको पढ़ते पढ़ते याद कर लीजिए, आंसर सहित याद कर लीजिए, मेरा तो कहना है। देखिए उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन का बात करते हैं, है ना। क्वेश्चन नंबर सेवन में बोल दिया है, है ना, क्वेश्चन पढ़ते पहले इसको। क्वेश्चन नंबर सेवन में बोला है क्या, एक त्रिभुज, एक त्रिभुज ए बी सी है जिसका कोण सी समकोण है। पहले वो त्रिभुज पढ़ना पड़ेगा ए बी सी और उसका कौन सी समकोण है, समकोण का मतलब वो समकोण त्रिभुज है। एक त्रिभुज हम पढ़ रहे हैं, ये देखो, एक त्रिभुज ए बी सी है जिसका कोण सी समकोण है, सी नाइन्टी डिग्री हो गया। ए बी सी एक समकोण त्रिभुज है जिसका कोण सी समकोण है, ये बोला है। बोला कि भुजाएं सी ए और सी बी, सी ए और सी बी, सी और सी बी पर क्रमशः बिंदु डी और ई है, सी ए पर डी और ई है, डी और ई यहाँ पे बिंदु है और यहाँ पे बिंदु है, ठीक है। सी ए पर डी है और सी बी पर ई बिंदु है क्रमशः। तो आपको सिद्ध करके लाना है A E square plus B D square बराबर ए बी स्क्वायर प्लस, तो ए ई, ए ई कहाँ, ए ई, यानी मिलाना पड़ेगा, है ना। तो पहले हम लोग मिला देते हैं, देखिए ध्यान से, ये हम, है ना, ये हम रच, ये मिला देते हैं, ये इसको मिलाते हैं, मिलाएं, ये मिला दें, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, है ना, तो जो दिया है वो हम लिख देते हैं, पहले जो दिया है वो लिख देते हैं, है ना। दिया है ट्रायंगल ए सी बी एक समकोण है, क्या है, एक समकोण त्रिभुज है, है ना। तो जिसमें कोण सी बराबर 90 डिग्री है, और रचना अगर करना है तो रचना में ये सब जो हम ये किए हैं तो मिलाएंगे इसको, है ना। तो जो साबित करना है वो पहले लिख देता हूँ, आपको साबित करना है कि ए ई का स्क्वायर प्लस बी डी का स्क्वायर बराबर ए बी का स्क्वायर प्लस डी ई का, ये वाला लिख दिए। अब रचना हम जो किए हैं मिला देते हैं, या फिर बाकी सब दिया होता मिलाना है बस। डी ई ए ई तथा डी बी, ये तीनों को मिलाया, जो काला लाइन से खींचा गया है ये तीनों को आपके हमने क्या किया, मिलाया। आप प्रमाण में आते हैं तो प्रमाण में ध्यान दीजिएगा, बस प्रमाण ही ध्यान देना है बस, है ना, बाकी सब तो आप कर सकते हैं। तो देखिए प्रमाण में हम क्या कर रहे हैं ना, ये वाला पार्ट देखिए, <coughs> ये एल एच एस में लिखा हुआ है, साबित करने का दो तीन तरीका होता है, है ना। एल एच एस से चल के आर एच एस ले आइए, आर एच एस से चल के एल एच एस ला दीजिए तो भी साबित हो जाता है। ये ज्योमेट्री में अथी ट्रिगोनोमेट्री में ज़्यादातर यूज करते हैं, है ना, लेकिन यहाँ पे भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ से देखते हैं हम एल एच एस वाला पार्ट उठा लेते हैं। तो एल एच एस वाला पार्ट क्या है, ए ई का स्क्वायर जोड़ बी डी का स्क्वायर, है ना, ए ई का स्क्वायर जोड़ बी डी का स्क्वायर। तो यहाँ से देखिए ए ई का स्क्वायर ट्रायंगल में आएंगे, ध्यान देना ट्रायंगल में ए ई, ए ई, ये वाला, ये वाला जो हम तुमको कलर कर रहे हैं, ये वाला फिगर देखिए, ये वाला, ठीक है, दिख रहा है। तो यहाँ से देखिए ए ई का स्क्वायर, ए ई का स्क्वायर बराबर समकोण त्रिभुज दिख रहा है ना, ए सी ई, ए सी ई एक समकोण त्रिभुज है ना। तो ए सी समकोण त्रिभुज तो कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर जोड़ आधार का स्क्वायर सबसे बड़ी भुजा का वर्ग बराबर अन्य दो भुजाओं के वर्गों का योगफल होता है। तो ए ई का स्क्वायर बराबर ए सी का स्क्वायर प्लस सी का स्क्वायर। तो ए ई का स्क्वायर को हमको क्या लिख देंगे, ए सी का स्क्वायर प्लस सी का स्क्वायर लिख दो इसको, ए सी का स्क्वायर प्लस सी ई का स्क्वायर लिख दिए। उसके बाद बी डी, बी डी देखिए बी डी का स्क्वायर, तो ये वाला नीचे से जो ग्रीन कलर से हम लोग कलर कर रहे हैं वो वाला ट्रायंगल का बात करें, ये देखिए नीचे वाला ट्रायंगल दिख रहा है, हाँ ये वाला क्या हो जाएगा बी डी का स्क्वायर, तो बी डी का स्क्वायर ये कर्ण है, है ना, तो क्या हो जाएगा बी सी, यहाँ से बी यहाँ सी है, बी सी का स्क्वायर प्लस सी डी का स्क्वायर, इसको लिख रहे हैं बी सी का स्क्वायर, है ना, बी सी का स्क्वायर और प्लस सी डी का स्क्वायर लिखा गया है ना। अब ध्यान दीजिएगा हमको लाना क्या चाहिए, ए बी का स्क्वायर, ए बी देखिए बड़ा वाला ट्रायंगल में सबसे बड़ा ए बी सी है, बड़ा वाला ट्रायंगल में लाना क्या चाहिए, ए सी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर, ए सी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर आया है, तो साथ में लिख दीजिए इसको ए सी का, है ना। देखो तो यहाँ पे ए सी स्क्वायर, यहाँ पे ए सी स्क्वायर और बी डी स्क्वायर को एक साथ किए, A C square plus B C square, तो बचा C square plus C D square. तो यहाँ से देखिए A C square plus B C square, A C square और प्लस बी सी स्क्वायर जोड़ेंगे क्या हो जाएगा ए बी स्क्वायर, ये दोनों को जोड़ के हम लिखेंगे ए बी स्क्वायर, ठीक है। और सी या प्लस सी डी, देखिए सी ई ये वाला है और सी डी ये वाला, ये छोटा वाला ट्रायंगल जो हम मिटा रहे हैं ना, जो एकदम साफ साफ दिखेगा ना वो वाला ट्रायंगल का बात करेंगे, ठीक है। ये देखिए हम मिटा दिए है ना, जो एकदम नया दिख रहा है साफ साफ मुजला दिख रहा है है ना, तो ये वाला, या फिर देखो कलर कर देते हैं तो हम बूंदा बूंदा जो हम कर रहे हैं ना, ये वाला ट्रायंगल का बात कर रहे हैं, ठीक है, ये वाला ट्रायंगल, तो डी सी ई वाला है ना, तो सी का स्क्वायर प्लस सी डी का स्क्वायर बराबर क्या होगा डी का स्क्वायर, इसको हम लिख रहे हैं डी का स्क्वायर। देखो ए बी का स्क्वायर प्लस डी का स्क्वायर यही लाना था ना, है ना, एल एच एस से चले आर एच एस आ गया, यानी ये हो गया आपका साबित, ये हो गया प्रूव इति सिद्धम, ठीक है। उसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर एट, देखो आठ नंबर में है, बोला है कि यदि टेन थीटा बराबर चार बटा तीन, ध्यान देना, यदि टेन थीटा बराबर चार बटा तीन है ना, तो यहाँ पे सोल्यूशन मार देते हैं, है ना। बोला यहाँ पे यदि टेन थीटा बराबर चार बटा तीन, तो हम लिख देते हैं टेन थीटा ये दिया हुआ है चार बटा तीन, यहाँ पे दिया लिख देते हैं, है ना। तो टेन थीटा बराबर चार बटा तीन, टेन थीटा का हम क्या लिखेंगे, साइन थीटा बटा कॉस थीटा। तो चार बटा तीन, तो साइन थीटा के सामने चार है और कॉस थीटा के सामने तीन है, तो साइन थीटा बराबर चार, कॉस थीटा बराबर तीन। अब यहाँ पे सॉल्यूशन करना है three sine theta plus two cos theta, अब बटा three sine theta minus two cos theta. तो देखिए थ्री साइन थीटा का मान कितना है, साइन थीटा के सामने चार, तो साइन थीटा का मान चार और टू कॉस थीटा का मान तीन है, तो तीन रख देंगे। अब बटा थ्री साइन थीटा का मान चार, टू कॉस थीटा का मान तीन, चार तिया बारह, तीन दूनी छः, और चार तिया बारह माइनस छः, बारह छः अठारह, बारह में छः गया छः, छः तिया अठारह, तो ये आपका तीन आंसर, छः तिया अठारह तीन बार कटेगा, है ना, तो ये आपका तीन हो जाएगा आंसर हो जाएगा, ठीक है, ये ध्यान देना। उसके बाद देखिए, उसके बाद बोला इसमें एक लंबवृत्तीय शंकु की ऊंचाई अट्ठाईस है। लंबवृत्तीय शंकु माने क्या है ना, लंबवृत्तीय शंकु देखो इस, इसको बोलते हैं, ये एक लंबवृत्तीय शंकु है, ये इसको बोलते हैं लंबवृत्तीय शंकु, है ना। ये लंबवृत्तीय शंकु एक बोला लंबवृत्तीय शंकु की ऊंचाई अट्ठाईस है, ऊंचाई ये वाला इसको बोलते हैं, ये अट्ठाईस सेंटीमीटर है। और बोला है आधार की त्रिज्या, आधार है ये नीचे वाला को आधार बोलते हैं जिस पे खड़ा है, इसकी त्रिज्या इक्कीस सेंटीमीटर, ये त्रिज्या यहाँ से यहाँ तक आधार की त्रिज्या इक्कीस सेंटीमीटर है। तो बोला है उसके आयतन की आप गणना करो, तो जो दिया हम लिख देते हैं, ये यहाँ पे दिया हुआ है, है ना, ऊंचाई, ऊंचाई इसका दिया यानी एच दिया है, एच दिया है इसका अट्ठाईस सेंटीमीटर और त्रिज्या इसका दिया हुआ है, त्रिज्या जिसको आर से डिनोट करते हैं इक्कीस सेंटीमीटर। और पूछा है शंकु का आयतन, शंकु का, शंकु का आयतन का फॉर्मूला होता है वन बटा three pi r square h. तो वन बटा थ्री पाई का मान कितना होता है बाईस बटा सात, और आर की जगह इक्कीस है लेकिन स्क्वायर है तो दो बार लिख देंगे, एच, एच की जगह अट्ठाईस है। देखो सतिया इक्कीस, इक्कीस से इक्कीस खत्म, तो बचेगा बाईस अगुने इक्कीस अगुने अट्ठाईस। तो आप इसको मल्टीप्लाई कर देना बाईस, तो बाईस गुने इक्कीस करेंगे, है ना, या फिर आप ऐसे कर दो, है ना, इक्कीस गुने बाईस, तो इक्कीस दूना बयालीस, इक्कीस दूना बयालीस, चार सौ बासठ, और फिर अट्ठाईस से गुना करो, है ना, तो अट्ठाईस, अट्ठाईस दूना छप्पन का छः, बाकी पाँच, अट्ठाईस छक्कम पर सट्ठा से, है ना, या फिर गुना कर दो माता का, है ना, आठ दूना सोलह का छः, बाकी एक, आठ छः अड़तालीस उनचास का नौ, बाकी चार, आठ चौ बत्तीस, चार छत्तीस, दो दूनी चार, छः, छः दूना बारह का दो, बाकी एक, चार दूनी आठ आठ नौ, छः नौ चार तेरह का तीन, बाकी एक, छः दो आठ एक नौ, नौ तीन बारह, बारह।
नौ सौ छत्तीस इतना सेंटीमीटर क्यूब। सेंटीमीटर क्यूब इसलिए क्योंकि आयतन, आयतन का माप क्या होता है सेंटीमीटर क्यूब, मात्रक होता है सेंटीमीटर क्यूब। एरिया का पूछेगा मात्रक सेंटीमीटर स्क्वायर, पेरीमीटर का पूछेगा सेंटीमीटर, और आयतन का पूछेगा तो सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है ना। उसके बाद देखिए, है ना, ये उसके बाद क्वेश्चन नंबर दस में बोला रिलेशन बताइए, एक्स और वाई का संबंध बताइए ताकि बिंदु x minus y, x comma y, एक कॉमा दो और सात कॉमा जीरो संरेखी हो। संरेखी का मतलब होता है कोई भी तीन बिंदु है जो, ये तीन बिंदु संरेखी का मतलब है तीनों बिंदु एक ही लाइन पर है, ठीक है, एक ही लाइन पर अगर है तो इसको बोलते हैं संरेख, संरेख बिंदु, है ना। तो संरेख बिंदु को निकालने के लिए इसका एक फार्मूला आता है, जब तीन बिंदु से हम लोग क्या बनाते हैं, त्रिभुज ही बनता है, तो तीन बिंदु से हम लोग क्या बना देते हैं, त्रिभुज बना देते हैं। और हम लोग एक बेसिक फार्मूला पढ़े हैं कि अगर त्रिभुज का क्षेत्रफल जीरो हो जाए तो बिंदु संरेख हो जाती है, है ना। तो यहाँ पे इसको मानते हैं एक्स कॉमा वाई, है ना, इसको मानते हैं वन कॉमा टू और ये सेवन कॉमा जीरो, ये तीन बिंदु हो गया। अगर इस क्षेत्रफल इसको जीरो के बराबर किया है ना, तो ये संरेख तो बोल दिया पहले, तो जीरो के बराबर तो करना ही पड़ेगा, है ना। तो जो दिया है वो लिख देते हैं, दिया है सोल्यूशन में जो दिया है, ए का नियामक एक्स कॉमा वाई, बी का नियामक एक कॉमा दो और सी का नियामक सेवन कॉमा जीरो, ये तीनों दिया है, है ना। तो हम जानते हैं, हम जानते हैं कि संरेख बिंदुओं वाले त्रिभुजों, बिंदुओं वाले त्रिभुजों, त्रिभुज का क्षेत्रफल, त्रिभुजों नहीं, त्रिभुज का क्षेत्रफल जीरो होता है, शून्य होता है, है ना। तो निकाल देंगे त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर, त्रिभुज का क्षेत्रफल का फॉर्मूला याद रखना, x one into y two minus y three plus x two into y three minus y one और plus x three into y one minus y two, है ना, ये फार्मूला है, है ना। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल यहाँ पे जीरो लेना पड़ेगा, तो one by two into x one, देखिए इसको मानेंगे एक्स वन, इसको वाई वन, इसको एक्स टू बाई टू और इसको एक्स थ्री बाई थ्री, है ना। तो देखिए एक्स वन, तो यहाँ पे एक्स वन, एक्स वन का मान देखो यहाँ से एक्स है, बाई टू का मान देखो दो है, बाई थ्री का मान यहाँ से देखो जीरो है, एक्स टू का मान देखो फार्मूला में एक्स टू का मान एक है, बाई थ्री का मान जीरो है, बाई वन का मान वाई है, plus x three, x three का मान देखो सेवन है, है ना। उसके बाद है बाई वन, तो बाई वन का मान देखो, बाई वन का मान वाई है और माइनस बाई टू का मान दो है, यहाँ पे रख दिए। अब कैलकुलेट करो, दो भागा में इधर आके गुना में तो हो जाएगा जीरो, इधर दो गुने एक्स, दो एक्स हो जाएगा, और plus plus minus minus y है ना, माइनस बाई, अब प्लस सेवन बाई, अब प्लस माइनस माइनस सात दूनी चौदह। देखिए टू एक्स है ना, तो टू एक्स को टू एक्स रहने थे, सात बाई में से एक बाई गया, प्लस में छः बाई, अब माइनस चौदह इधर आके प्लस चौदह, तो चौदह बराबर क्या होगा, दो कॉमन ले लेंगे है ना, तो एक्स प्लस थ्री बाई दो सते चौदह, यानी एक्स प्लस तीन बाई बराबर सात। बोला एक्स वाई का रिलेशन निकालिए, देखिए एक्स वाई एक साथ आया है ना, यही आपका ये रिलेशन है, एक्स वाई का ये रिलेशन ज्ञात हो गया आंसर, ठीक है। तो ये सब ध्यान रखिएगा, यही आपका यहाँ पे आंसर आपका यही माना जाएगा, ये आपका रिलेशन निकल गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए, रुक दिया, देखो ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, है ना, दो संख्याओं का मसा, ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, फिर से देखेंगे ग्यारह नंबर क्वेश्चन है ना, ध्यान देंगे है ना। तो दो संख्याओं का मसा दिया हुआ है, तो सॉल्यूशन में हम लिख देंगे सॉल्यूशन है, है ना। तो दिया हुआ मसा एक सौ पैंतालीस है, पहली संख्या, दूसरी संख्या, मसा और लसा, इतना में से कोई तीन दिया हुआ है। देखिए पहली संख्या बोला यदि एक संख्या सात सौ पच्चीस है तो मान लेते हैं पहली संख्या सात सौ पच्चीस दिया है, दूसरी संख्या आपको काउंट करना है, और मसा दिया है एक सौ पैंतालीस और लसा दिया है इक्कीस सौ पचहत्तर, ये इतना दिया हुआ है। हम फार्मूला जानते हैं, लिख देना है चूंकि हम जानते हैं, चूंकि हम जानते हैं, ये रियल नंबर में पढ़ना है, चूंकि हम जानते हैं कि पहली संख्या गुने दूसरी संख्या, पहली संख्या गुने दूसरी संख्या बराबर एलसीएम गुना एचसीएफ, एलसीएम गुना एचसीएफ, ये हम लोग जानते हैं, एलसीएम गुना एचसीएफ। पहली संख्या सात सौ पच्चीस, तो सात सौ पच्चीस लिख देता हूँ, दूसरी संख्या निकालना है, एलसीएम आपका दिया है इक्कीस सौ पचहत्तर और एचसीएफ आपका एक सौ पैंतालीस। तो देखिए अब काटते हैं, है ना, तो देखिए पाँच से काटते हैं, चौदह पचे सत्तर, पाँच पचे पच्चीस, पाँच से पाँच चौबीस, पाँच दूनी पाँच तिया पंद्रह और दो पाँच पचे पच्चीस, एक सौ पैंतालीस एक सौ पैंतालीस खत्म हो जाएगा। इधर दूसरी संख्या बचा, इधर चार सौ पैंतीस बचा, यानी आपका दूसरी संख्या कितना हो गया चार सौ पैंतीस, लिख दीजिएगा अतः दूसरी संख्या बराबर चार सौ पैंतीस, ये आप लिख दीजिएगा, है ना।
आता लिख दीजिएगा लास्ट में, है ना। तो उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर बारह है, तो बारह नंबर में बोला है यदि अल्फा बीटा किसी द्विघात बहुपद four x square minus four x plus one के मूल हैं। बोला है अल्फा और बीटा है, देखो दिया हुआ है जो लिख देता हूँ, है ना, ठीक है ना, दिया हुआ है, ये सॉल्यूशन लिखना, उत्तर या हल लिख देना, है ना। दिया हुआ है four x square minus four x plus one. अब बोला है कि इसका मान निकालिए, अल्फा बटा beta plus beta plus alpha, है ना। तो फोर एक्स स्क्वायर इसका मान निकाल रहे तो हम यहाँ से पहले अल्फा बीटा का मान निकाल लेते हैं, है ना। तो यहाँ से निकाल देते हैं अल्फा प्लस बीटा बराबर होता है फार्मूला माइनस बी बटा ए, तो माइनस अब बी के जगह पर माइनस चार है, है ना, माइनस चार, ए के जगह पर चार है, चार से चार खत्म, माइनस माइनस प्लस क्या बचेगा एक, अल्फा प्लस बीटा। और अल्फा इंटू बीटा का फार्मूला होता है सी बटा ए, तो सी के जगह क्या है एक, ये ए है आपका, ये बी है और ये सी है, सी के जगह पर एक, अब ए के जगह पे चार, यानी एक बटा, अब जो मान निकालना है हम इसको लिखते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे हम लिखते हैं इसको निकालना है अल्फा बटा beta plus beta plus alpha, इतना का मान निकालना है तो तो कर देते है ना। तो यहाँ से देखिए अल्फा इंटू बीटा एलसीएम ले लेंगे, alpha into beta, beta into alpha का एलसीएम क्या होगा, अल्फा इंटू बीटा, बीटा से बीटा कटा अल्फा बचा, अल्फा गुने अल्फा, अल्फा का स्क्वायर, अल्फा से अल्फा कटा बीटा, बीटा गुने बीटा, बीटा का square, A square plus B square, तो ए प्लस बी का whole square minus two alpha into beta, ये फार्मूला होता है अल्फा इंटू बीटा, ध्यान देना ये फार्मूला है A square plus B square का, ए प्लस बी का whole square minus two A B, इसको सोल्व करके दिखा देते हैं, A square plus B square plus two A B minus two A B, ये two A B two A B cut गया, क्या आया A square plus B square, formula right है, है ना। तो यहाँ से देखो अल्फा प्लस बीटा, यहाँ से ध्यान अल्फा प्लस बीटा का मान ला एक, तो अल्फा प्लस बीटा की जगह एक पुट कर देंगे, minus two alpha into beta का मान ला एक बटा चार, तो एक बटा चार यहाँ पे रख देंगे, और नीचे अल्फा इंटू बीटा का मान भी एक बटा चार है, तो एक दो दूनी चार माइनस एक बटा दो बचा, और नीचे से एक बटा चार, एक में से एक बटा दो गया तो एक बटा दो, यानी एक में से आधा गया तो आधा, एक बटा चार, तो हो जाएगा एक बटा दो और नीचे वाला ऊपर दो दूना चार, यानी आपका कितना आंसर आएगा दो, ठीक है। तो इतना का मान आ गया दो, ये आपका आंसर हो गया। उसके बाद देखिए इधर क्वेश्चन नंबर तेरह पाएंगे, तेरह भी आसानी है। त्रिभुज ए बी सी में भुजाओं ए बी तथा ए सी पर दो बिंदु डी और ई क्रमशः इस प्रकार हैं। बोला एक त्रिभुज है, पाल लेते हैं ये त्रिभुज था, त्रिभुज ए बी सी, त्रिभुज ए बी सी में भुजाओं ए बी तथा ए सी पर, ए बी और ए सी पर, ए बी पर डी है, आई ए सी पर ई है, ये है डी ई डी है ना। इस प्रकार है कि डी समांतर बी सी, डी और बी सी समांतर है। अब जो दिया है तो लिख देते हैं, है ना, त्रिभुज ए बी सी में है ना डी समांतर बी सी लिख दिए।
डी समांतर बी सी इस प्रकार है। यदि ए डी बराबर ए डी बराबर बोला एक्स, देखिए ए डी बराबर ए डी है एक्स, डी बी बराबर एक्स माइनस टू है ना, ए ई बराबर एक्स प्लस टू, आई सी बराबर एक्स माइनस वन, ये सब दिया है। तो हम जानते हैं थेल्स प्रमेय से, क्या से, थेल्स, थेल्स प्रमेय पढ़ा होगा चैप्टर सिक्स पॉइंट सिक्स में, सिक्स पॉइंट वन में, है ना। थेल्स प्रमेय से हम जानते हैं कि ए डी बटा डी बी, तो लिख दीजिए ए डी बटा डी बी बराबर इधर से ए ई तो इधर से ई सी, ए ई बटा ई सी, ये समानुपातिक है। तो ए डी का मान एक्स, डी बी का मान x minus two, A E का मान एक्स प्लस टू, और ई सी का मान एक्स माइनस वन। अब तिरछा तिरछी गुना कर दीजिए तो है ना, तो एक्स गुना एक्स माइनस वन बराबर x plus two into x minus two, x Guna x x square plus minus minus x, a plus b into a minus b, a square minus b square, तो हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस एक्स बराबर एक्स स्क्वायर दो दूनी चार, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट गया, बचा माइनस एक्स बराबर माइनस चार, माइनस से माइनस कट गया, एक्स बराबर चार, बोला था एक्स का मान निकालिए, ये आपका एक्स बराबर चार निकल गया। <coughs> ये तेरह नंबर था, ठीक है। उसके बाद आएंगे चौदह नंबर में। देखो चौदह नंबर है, है ना, सिद्ध करना है इसमें चौदह नंबर में, है ना, आपको सिद्ध करना है कि sec theta plus tan theta बटा sec theta minus tan theta बराबर वन प्लस साइन थीटा बटा कॉस थीटा का होल स्क्वायर। देखिए हम एल एच एस से चलेंगे तो आर एच एस अगर आ गया तो सिद्ध हो गया, तो हम एल एच एस लिख देता हूँ यहाँ पे। एल एच एस पहले क्वेश्चन उतार देना, sec theta plus tan theta बटा sec theta minus tan theta, ये क्वेश्चन लिख दिए। तो सेक थीटा का फार्मूला जानते हैं हम लोग, सेक थीटा का फार्मूला वन बटा कॉस थीटा और टेन थीटा का फार्मूला साइन थीटा बटा कॉस थीटा, ये फार्मूला होता है। लिख दीजिए वन बटा कॉस थीटा लिखते हैं इसको, और इसको लिखते हैं साइन थीटा बटा कॉस थीटा बटा, इसको भी वही फार्मूला नीचे वन बटा कॉस थीटा माइनस इसको लिखेंगे साइन थीटा बटा कॉस थीटा, ये फार्मूला हो गया इतना। उसके बाद ध्यान दीजिएगा, है ना, कॉस कॉस का एलसीएम क्या होगा, कॉस थीटा, तो कॉस से कॉस कटेगा एक बार में तो एक, कॉस से कॉस कटेगा एक बार में तो साइन गुने वन साइन थीटा ही, और नीचे से कॉस कॉस का एलसीएम हो जाएगा कॉस थीटा, तो क्या हो जाएगा वन माइनस साइन थीटा, यहाँ पे क्या हो जाएगा प्लस, प्लस है कॉस से कॉस कट गया, तो वन प्लस साइन थीटा बटा वन माइनस साइन थीटा, है ना। देखिए अभी आंसर नहीं आया है ना, लेकिन अब क्या करेंगे, हर परिमेयकरण करने पर, हर परिमेय हर परिमेयकरण करने पर, है ना, तो हर परिमेयकरण करेंगे तो नीचे वाला को ऊपर लिखेंगे, लेकिन खाली बीच का चिन्ह क्या हो जाएगा, लास्ट से एक पहले का चिन्ह बदल जाता है, माइनस है तो क्या हो जाएगा वन प्लस है, जो ऊपर गुना वही नीचे गुना, क्या हो जाएगा वन प्लस साइन थीटा का होल स्क्वायर, और नीचे A plus B into A minus B, A square minus B square, यानी one minus sine square theta, यानी वन प्लस साइन थीटा बटा नीचे कॉस स्क्वायर थीटा, ऊपर से होल स्क्वायर है, दोनों पर स्क्वायर है तो अलग अलग कर देते, एक साथ कर देते हैं, है ना, कॉस थीटा का होल स्क्वायर, यही है आर एच एस, ये आपका प्रूफ हो गया, ठीक है, इतना समझ में आया, है ना। तो आप इस प्रकार से कीजिएगा, है ना, तो सोल्यूशन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन में फटाक से देखते हैं, है ना, किसी त्रिभुज के दो शीर्ष इतना इतना है, तो यदि इसके केंद्रक का नियामक है, कोई त्रिभुज है, पहले त्रिभुज ले लेंगे, है ना, त्रिभुज ले लिए, बोला है दो शीर्ष इतना और इतना है, तो दो को शीर्ष दे दीजिए, इसको ए, इसको बी, इसको सी दे देते हैं, और वो केंद्रक है, इस प्रकार से केंद्रक भी दे देंगे, ये ओ है, है ना। एक दिया है तीन कौमा माइनस पाँच, एक दिया है माइनस सात कौमा चार, तीसरा पूछा है तो तीसरे शीर्ष का नियामक पूछा है, केंद्र का नियामक दिया है दो कौमा माइनस एक, है ना। ध्यान देना, यहाँ से ध्यान देंगे, है ना, तो हल करते हैं, जो दिया लिख देंगे, ए का नियामक तीन कौमा माइनस पाँच, बी का नियामक माइनस सात कौमा चार, ओ केंद्र का नियामक है दो कौमा माइनस एक, और सी का नियामक आपसे पूछा है, एक्स कौमा वाई लिख देता हूँ, है ना। तो हम जानते हैं, लिख देते हैं, चूँकि हम जानते हैं, हम जानते हैं त्रिभुज के केंद्र का नियामक, है ना, यानी ओ का अगर नियामक आपको निकालना है तो फार्मूला जानते हैं X one plus X two plus X three अब बटा थ्री, अब Y one plus Y two plus Y three बटा थ्री। ये है X one Y one, X two Y two, X three Y three, सब का मान धर देंगे, है ना। इसका नियामक देखिए एक्स वन यहाँ पे, तो एक्स वन, एक्स वन की जगह देखिए, एक्स वन की जगह कितना है तीन, एक्स टू की जगह माइनस सात, एक्स थ्री की जगह एक्स अब बटा तीन, और यहाँ से बाई वन के जगह पर माइनस पाँच, और बाई टू की जगह पे प्लस चार, बाई थ्री की जगह पे बाई बटा तीन। और इधर से नियामक क्या दिया हुआ है ओ का, ओ का नियामक दो कॉमा माइनस एक, ये तो पहला को पहला से बराबर, दूसरा को दूसरा से बराबर कर दीजिए, है ना। तो देखिए यहाँ से दो बराबर तीन में से सात गया तो माइनस चार और प्लस एक्स बटा तीन, भागा में इधर आके तीन दूनी छः और माइनस चार इधर आके प्लस चार, यानी एक्स बराबर आपका छः चार दस, है ना। अब इसको बराबर करें, माइनस पाँच में से चार गया माइनस वन और प्लस बाई बटा तीन, अब बराबर में क्या है माइनस वन, तो माइनस वन और प्लस बाई है, तीन भागा हम उधर जाके गुना में तो माइनस तीन गुना एक माइनस तीन, माइनस तीन उधर जाके तो माइनस तीन और माइनस एक प्लस एक, तो तीन में से एक गया तो माइनस माइनस तीन में से गया तो दो, यानी आप एक्स का मान दस वाई का मान दो। अतः लिख दीजिएगा तीसरा बिंदु जो सी है उसका नियामक हो जाएगा एक्स कमा वाई था ना, तो एक्स, एक्स के जगह दस और वाई के जगह माइनस दो। ये त्रिभुज का तीसरा बिंदु सी का नियामक निकल गया दस कॉमा माइनस दो। ये आपसे पूछा था, ये आपका आंसर हुआ। पंद्रह क्वेश्चन हुआ, बाकी का जो है सेकेंड वीडियो में जाएगा आपका। पंद्रह क्वेश्चन इसका हुआ, इसमें टोटल तैंतीस क्वेश्चन है सब्जेक्टिव का, है ना, तो इसका जो सेकेंड पार्ट है उसमें जाएगा, ठीक है। बाकी।